दिमाग का ज़्यादा इस्तेमाल और अपने ज़ुबान का कम इस्तेमाल किसी मनुष्य को एक बेहतर इंसान बना देता है। कभी कभी महिलाओं को संभोग के समय हवा में उड़ने का एहसास होता है, जिससे महिलाएँ अपना नियंत्रण खो देती हैं और खुद को तेज़ी से देती हैं। भावनाओं में बहकर किसी को अपनी कमजोरियाँ बतला देना सबसे बड़ी मूर्खता होती है। अज्ञानी होना उतना ही शर्म की बात है जितना कि सीखने की इच्छा नहीं रखना होता है। संभोग प्राकृतिक द्वारा बनाया गया सबसे शक्तिशाली उपहारों में से एक है, जो एक मर्द और स्त्री को शारीरिक और भावनात्मक बंधन में एक साथ जोड़ने के लिए बनाया गया है। दोस्तों, इस जीवन की महँगी चीज़ आपका वर्तमान है, जो एक बार चला जाए तो फिर दुनिया की सारी संपत्ति इकट्ठा करने पर भी आप उसे वापस नहीं ला सकते। नशा हो या फिर गलत इंसान, अगर इनकी लत लग गई तो जिंदगी बर्बाद होना तय है। जिन पुरुषों को गैर स्त्री से संभोग की लत लग गई हो, उसका वैवाहिक जीवन कभी सुखी नहीं हो सकता। जब कोई आपका दिल दुखाए तो बेहतर है कि आप चुप हो जाएँ, क्योंकि जिसे हम जवाब नहीं देते उन्हें वक्त जवाब देता है। प्यार में संभोग और संभोग के बिना प्यार निराधार होता है, जो आगे चलकर टूट जाता है। आप चाहें जितना भी कमा लेना, लेकिन घमंड नहीं करना, क्योंकि जीवन का खेल खत्म होते ही आप राजा हो या रंक, एक डिब्बे में पैक कर दिए जाएँगे। जिस स्त्री में संभोग की इच्छा प्रबल होती है और दूसरी वैसी औरत जो अपने पति से संतुष्ट नहीं होती, ये दो तरह की औरतें बाहर संबंध बना ही लेती हैं। किसी की इज्जत नहीं करना चाहते तो मत कीजिए, लेकिन लोगों के सामने उसकी बेइज्जती मत करें। पेड़ पर बैठा पक्षी कभी डाली हिलने पर नहीं घबराता है, क्योंकि पंछी पेड़ पर नहीं अपने पंखों पर भरोसा करता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक और वीडियो को शेयर ज़रूर करें।